लिए दोस्तों आपका most welcome है मारे चैनल में तो क्या हाल चालनेजनाब? मुएद करता हूँ कि सब बढ़िया होगा दोस्तों आज के समय में दुनिया में वैग्यानिकों के द्वारा रोज बहुत बढ़े बढ़े अविशकार हुआं और दोस्तों कुछ अविश्कारों में तो artificial intelligence का प्योग करके इन्हें और भी ज्यादा बैतर बनाया जा रहा है और आज के समय में इतनी ज्यादा smart technology की मदद से वैग्यानिकों ने कई सारे ऐसे robot बनाए हैं जो की इन्सानों से मिलते जूलते हैं और इन्सानों की तरह ही बात भी कर सकते हैं तो आईए आज हम आपको दिखाते हैं दुनिया एक सबसे unique and खुबसुरत robots को इस वीडियो को आप अन्द तक जरूर देखिएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों दुनिया में खुबसुरत robots में से इस robot का नाम दूसरे नंबर पर आता है इस खुबसुरत से दिखने वाली robot का नाम एरिका है जपैन की यूसका यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने इसे बनाया है और एरिका हर एक इनसान से बात कर सकती है और ये robot उनके चेहरे को भी आद रख सकती है जिसके कारण ये robot उनसे दुबारा मिलने पर उनको तुरंत पहचान जाती है और ये robot जिस इनसान से एक बार आवाज सुन ले फिर दुबारा उनकी आवाज सुनकर पहचान सकती है दोस्तों ये एरिका रोबोट देखने में बहुत ही खुबसूरत लगती है जिया जिया दुनिया के खुबसूरत रोबोट में से इस रोबोट का नाम पांचवे नमबर पराता है दोस्तों ये एक चीनी रोबोट है दोस्तों ये रोबोट दिखने में एक लड़की की तरह लगती है अगर दोस्तों इस रोबोट को महिलाओं के साथ छोड़ दिया जाए तो इस रोबोट को पहचान पाना मुश्किल हो जाएगा कि ये एक रोबोट है इस रोबोट का नाम जिया जिया है इस robot की खुबसूरती और इसका artificial intelligence system बहुत ही कमाल का है दोस्तों ये robot दिखने में इतनी ज्यादा खुबसूरत लगती है कि इसको लोग देखने के बाद इसके साथ फोटो लेने लगते हैं और ये robot अपने हाथों को भी हिला सकती है और अपने चेरे के impression को भी बदल सकती है अच्छा दोस्तों वीडियो में आगे बने से पले जरा बताई न कि आप कहा से मारा वीडियो टक टकी लगा कर देख रहे हैं जनाब बताए जरा कमेंट में बता रहे हैं चलिए हम बढ़ते हैं वीडियो में बागे दोस्तों इस robot को हॉंग कॉंग कॉंग की एक कमपनी ने बनाया है ये एक बहुत ही खुबसूरत robot है ये robot अपने हाथ पैर और सिर्भी ला सकती है दोस्तों इस robot की skin को सिलिकॉन से बनाया गया है जिसके करण ये robot देखने में एक लड़की लगती है ये robot इनसानों से बात कर सकती है दोस्तों इस robot को हॉली वोड की एक एक एक्टर स्कोइनेब जॉनसन्स की शकल दी गई है कोफिया की खास बात ये है कि ये रोबोट आपने सामने बैठे वे इंसान से बात करते वे चेहरे के इंप्रेशन को भी सीखती रहती है और दोस्तों सोफिया ने उस इंसान से क्या बात की है वो बात को याद रख सकती है और उसकी यही सीखने की शमता उसे दिन प्रते दिन बहतर बना रही है जैमिनोइट डीके ये रोबोट दिखने में बिल्कुल असली लगता है जिसके कारण लोग इसे असली इंसान समझ लेते हैं और दोस्तों सोचते हैं कि ये इंसान रोबोट बनाने का नाठक कर रहा है इस रोबोट को कोपिया की एक कमपनी कोकुरों ने बन संदाया होगा साथ ही दोस्तों अगर आपको इस वीडियो पर कोई राय देनी है तो आप में कॉमेंट करके अपना फीडबैक दे सकते हैं और हाँ अगर आप मारे चैनल पर नए हैं तो पलीज चैनल को सब्स्राइब ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि हम आपके लोड़ों